हे बीणबादिनी सरस्वती हंसबाहिनी सरस्वती विध्यदाईनी सरस्वती तो स्टुडेंट्स इसी कैटिगरी में आगे बढ़ते हुए आज हम बात करेंगे बीएसी फिफ्ट सैम क्वांटम एंड लेजर फिजिक्स यूनिट 3 के एक और इंपॉर्टन टॉपिक की जिसका नाम है आइंस्टाइन कॉफिशियंट्स तुडेंट्स अलबर्ट आइंस्टाइन ने 1916 में इंट्रयक्शन ऑफ एलेक्र मैनोटिक रडियेश्ण गित्मैट्र को स्टडी किया और उन्होंने हमें ये बताया कि जो इलेक्र मैनोटिक रडियेश्ण होती है वो मैटर के साथ 3 प्रूसेसिस के थ्रूइंट्र इंट्र में स्टीक पॉइशन के लिए इनद्क पॉपिक में एक होता है इसे । पॉपिक पॉपिक विल बार बारा कहिए और अजो हम Frankly एनिचेंट कोफीशंट्व शोगा उसको हम A21 से denote करेंगे और जो हमारे पास stimulated emission के लिए Einstein coefficient होगा उसके हम B21 से denote करेंगे तो B12, A21 and B21 में आपस में क्या relationship है वही आज हमने आज के topic में Einstein coefficient नाम के topic में आज हमने वही relation निकालना है और यह question जो है आपको चार या पांच marks में बहुत बाग उचा जाता है exams के अंदर तो सबसे पहले आपको पता होना चीए इन त्रीन basic processes के बारे में इसके इन processes को मैंने एक वीडियो में explain किया था जिसका नाम था बेसिक्स लेजर उस वीडियो का link में आपको नीचे जरूर दे दूँगा वहां पर मैंने आपको इन processes के बारे में पूरी details से बताया था आज मैं इन तीनों processes का सिर्फ आपको overview दूँगा ताकि आपको यह topic समझा जाए इन तीनों processes की detail में आज नहीं जाएंगे सरक उपर उपर से देखेंगे कि तीनों processes क्या होती है क्योंकि जो आइंस्टन कोफिशन की derivation है वो इन तीनों processes पर ही depend करती है तो चली स्टार्ट करते हैं आज का टॉबिक आइंस्टन कोफिशन को topic को समझने के लिए आपको इन तीनों processes को one by one समझना पड़ेगा उसी के थ्रू हमारी आज के आज के आइंस्टन कोफिशन के बीच में जो relationship है इस derivation का जो मक्सद है वो निकल बाएगा तो पहले हम स्टार्ट करेंगे पहली उस प्रस्ट से जिसके थ्रू इलेक्रमेंड डिशन मैंटर के साथ इंट्राइब करते जिसको बोलते हम स्टीमोलेटिड और इंड्यूस एब्सॉप्शन जैसा कि आप डियागराम में देख सकते हैं हमने दो अनर्जी स्टेट्स नहीं है किसी भी मैंटर की यह है मालबाद लो जो है वो अन्टू से डेटर होता है मिन जो नंबर ऑफ एटम्स होते हैं ग्राउंड स्टेट में वह एस कंपेर टू एक्साइट स्टेट जाला होते हैं तो सब्स्ट होगा गया जब हम बाहर से एक फोटोन इंसिदेंट करवाएंगे इसके उपर इलेक्रमेंडिक को बेस मालते हुए आइस्टाइंड कोफिशंट की डेडिवेशन की जाएगी माली जी हमने एक्ट्रमेंडरी डिडिशन मींज फोटोन इंसिदेंट करवाएं इस एटम के ऊपर तो होगा क्या होई जो एटम ग्राउंड स्टेट में प्रेजेंट है यह एनर्जी अब्सॉ को बला जाता है स्टीमुलेटिड और इंड्यूस अब्सॉप्शन क्योंकि हमने यहां पर ग्राउंड स्टेट में बैठे हुए आटम को स्टीमुलेट किया है ट्रिगर किया है फोर्स किया ताकि वह लोगर अनर्जी स्टेट छोड़के अपर अनर्जी स्टेट में चला ज कि जितना इन दोनों अनर्जी स्टेट का डिफरेंस है इनकी इनर्जी का इनर्जी का फोटो ना अपने इंसिडेंट करवाना है और यह एटम जो है इस अनर्जी को अब्सॉप करके चला जाएगा एक्साइटिस स्टेट में और आफ्टर अब्सॉप्शन जो आपको सेनर् की इन भाते हैं अनर्जी ञेंट ले सुपने एंसिडेंट करेंट के उपर बस आपने ही ध्यान अकना है कि जो rate of stimulated absorption होगा वो depend करेगा in incident energy की, incident energy की energy density के उपर तो दो factors है जिनके उपर stimulated absorption और induced absorption का rate depend करेगा वो है number of atoms कितने present अग्राण स्टेट में और number two energy density कितनी है incident radiation की तो students जहीं से हम start करेंगे तो देखते है students पहले point के अंडर आप exam में क्या लिख के आएंगे let e new be the energy density of incident radiation हमने मान लिया कि हमने e new energy density की radiation जो है वो यहाँ पर fall कर रही है तो होगा क्या students rate of stimulated or induced absorption जिसको हम R, S, T, A से denote करेंगे R, S, T, A, S capital T, small A capital S, T for stimulated, A for absorption is directly proportional to जो R, S, T, A होगा rate of stimulated absorption होगा that will be directly proportional to N1 number of atoms present in the ground state आप उपर mention करेंगे इस topic की starting में N1 है number of atoms in the ground state N2 है number of atoms in the upper state और E1 है energy of ground state E2 है energy of upper state तो जो rate of stimulated absorption है that will be directly proportional to N1 and rate of stimulated absorption R, S, T, A will be proportional to energy density of incident radiation तो दोनों factors combine कर रहते हैं means R, S, T, A proportional हो जाएगा N1 into EV के E new के, sorry जो energy density है वो frequency का function होती है incident and radiation की जब हम proportionality का sign at आएगे तो मारा पर एक constant of proportionality लगेगा जो कि होगा B, 1, 2 जब भी stimulated word use होगा तब आप icing coefficient B use करेंगे और जब spontaneous word use होगा तो हम icing coefficient के लिए A symbol का use करेंगे तो कि यह transition from level 1 to level 2 हो रही है तो यहाँ पर हम 1, 2 लिखेंगे means transition from level 1 to level 2 यह Einstein coefficient for stimulated absorption from level 1 to level 2 तो B, 1, 2 के हैं यहाँ पर B, 1, 2 is coefficient of proportionality and is called Einstein coefficient for stimulated absorption from level 1 to level 2 और इस stimulated absorption के लिए जो Einstein coefficient होगा उसको हम B, 1, 2 से denote करेंगे तो students यह हमारे पर first equation आ चुकी है अब हम second जो process है हमारी interaction of electromagnetic radiation with matter की वो है spontaneous emission वो देखेंगे हम next section में वहाँ से भी equation बनाएंगे और यह देखेंगे हम students next section के अंदर तो चली students अब discuss करते हैं वो second process जिसके through electromagnetic radiation जो है वो matter के साथ interact करते हैं और वो process को हम बोलते है spontaneous emission इससे पहले जो process हमने discuss करी थी जिसका नाम ता stimulated absorption उसमें हमने क्या किया था जो atom ground state में present था उसके ओपर भार से energy fall करवाके जिसके energy density e new थी उसको excited state में भेज दिया था यह काम पिछले process में कर चुके थे अब students होगा क्या जो atom excited state में पहुँच गया है 10 की power minus 8 seconds तो students क्या होगा यह दो तरीके से उपर से नीचे आ सकता है या तो यह अपने आप आ जाए या फिर इसको बाहर से energy दे के नीचे लाया जाए तो अगर आप यह अपने आप नीचे आता है excited state से ground state में 10 की power minus 8 seconds उपर रहने के बाद अपकर अपने आप नीचे आता है तो इस प्रोसेस को बोलते है spontaneous emission spontaneous emission में जो atom excited state में present था वो अपने आप नीचे आएगा automatically ground state में आएगा और होगा जब वो नीचे आएगा तो एक photon emit करेगा कितनी energy का photon emit करेगा जिसनी energy का उसने photon फोटोन एब्जॉब किया था यहां से यहां जाने में और वो उस फोटोन की energy की वैजियों थी एटू माइनस एवन नीचे जो फोटोन एवन होगा एटू माइनस एवन नर्जी का फोटोन एवन होगा तो यह है बिफोर emission जब excited state में एटम प्रेजेंट था यह है आप्टर emission की picture जब वो ड्राउंड शेट में वापिस आ जाएगा साथ में एक फोटोन एमिट करेगा जिसकी energy होगी एच नी और एच नी उस इकोल दोगा एटू माइनस एवन के अब students जी जो rate of spontaneous emission है कितने rate से जो एटम का transition हो रहा है level 2 से level 1 में वो किस बात पर depend करेगा वो सिर्फ एक ही फेक्टर पर depend करेगा और वो फेक्टर होगा कि excited state में कितने number of atoms present है means n2 पर depend करेगा rate of spontaneous emission यहाँ पर हम भारत ते कोई energy incident नहीं करवा रहे तो यहाँ पर जो rate of spontaneous emission है वो internet energy की energy density को पर depend नहीं करेगा सिर्फ एक ही फेक्टर पर depend करेगा वो depend करेगा कि यहाँ पर कितने atoms present है before emission तो चलिए students to do करते हैं और देखते कि second point में आप क्या लिख क्या आएंगे इस topic के अंदर the rate of spontaneous emission rspe s capital p small e capital s p for spontaneous e for emission is directly proportional to rspe rate of spontaneous emission is directly proportional to n2 सिर्फ एक ही फेक्टर में depend करेगा rate of spontaneous emission और वो factor होगा n2 means number of atoms कितने प्रेजेंस थे before emission excited state के अंदर जो की है n2 तो चलिए प्रोपोस्टनाइटी कैसा नटाएंगे तो अगेन एक constant of proportionality लगेगा यहाँ पर हम a21 से denote करेंगे क्योंकि है spontaneous word यूज हो रहा है स्पॉंटेनेस के केस में हम a से denote करेंगे Einstein coefficient को और a21 होगा हमारा Einstein coefficient for spontaneous emission from level 2 to level 1 21 क्यों लिखा है क्योंकि यह tradition जो है वो second level था है first level में हो रहा है इसलिए यह आपर 21 लिखेंगे और यह students हमारी second equation इसके बाद हम discuss करेंगे third process जो की होगी मारी stimulated emission करती है और जिसका नाम है stimulated emission जो है फो लेजर लाइट का basic principle भी है स्पॉर्स प्रसेस में हमने क्या किया था बाहर से इनर्जी फॉल करवा के उस एटम के उपर जो की ग्राउंड स्टेट में प्रेजन था उसको हमने एक्सेक्टि स्टेट में भेज जया था और बाहर से हमने कितनी इनर्जी का फोटो इंसिदेंट करवाया था अब वह स्टेट में पहुंच चुका है यह हम फर्स्ट प्रसेस में पढ़ चुके हैं तो स्टुडेंट्स हमने पिछले सेक्शन में पढ़ा था कि कैसे वह अपने आप भी नीचे आ सकता है स्टेट से ग्राउंड स्टेट में जिसको हमने स्पॉंटिनिस एमिशन प्रोसेस नाम द ब्राबर जब यह फोटोन जिसके एचनियू है एकवल टू मैंस एवन के ब्राबर है जब फोटोन इस एक्साइटिस के बैटर वे अटम से इंट्रेक्ट करेगा तो यह एटम इस अनर्जी का अब्जूब करेगा और अनर्जी का ब्जूब करने के बाद वो नीचे आ आने के लिए तो सुने आपको दो फोटोन देखने को मिलेंगे एक जो हमारा इंसिदेंट फोटोन था और एक जो हमारा एमिटिट फोटोन है जो की ट्राजिशन ऑफ एटम फ्रॉम अपर स्केट टू ग्राउंड स्केर के करन पर्डूस हुआ है तो आपको दो फोटोन दे और यह है after emission कर सेर्य तो यहां पर सुडेंट जैसे कि आप देख सकते हैं जो stimulated emission का rate है वो दो factors पर depend करेगा एक तो depend करेगा कि आपके number of atoms कितने present थे excited state में before emission और किस बात पर depend करेगा और इस बात पर depend करेगा कि आपने कितनी energy density की additions fall की है इस atom के ओपर जो के excited state में present है तो यहां पर दो factors पर depend करेगा rate of stimulated absorption के ऊपर और energy density e new के ऊपर तो आई इस बोड़े देखते हैं कि आप third point के अंदर क्या लिख के आएंगे the rate of stimulated emission R, S, T, E is directly proportional to S capital T small E capital S, T for stimulated E for emission तो दो factors पर depend करेगा rate of stimulated emission is proportional to N2 means कितने number of atoms present excited state में before emission second rate of stimulated emission R, S, T is proportional to energy density e new of incident radiation कितनी energy की आप fall करवा रहे है radiation इस बाते पर depend करेगा कि कि कितने atoms जो हैं वह excited state से ground state में आ रहे हैं transition कर रहे हैं तो इन दोड़ों factors पर combine करेंगे तो N2 के साथ आजएगा E new और proportionality साने आएंगे तो यहां पर अगें एक coefficient लगेगा जिसको हम denote करेंगे B21 से 21 इस लिए लगा है क्योंकि यहां पर stimulated है जब spontaneous लगा होगा तो यह लगाना है symbol capital A और जब stimulated word यूज़ होगा चाहिए वह first process हो चाहिए वह third process हो तो हमने B symbol यूज़ करना है बेर B21 is constant of proportionality and is called Einstein coefficient for the transition from level 2 to level 1 B21 constant of proportionality और यह हमारा third Einstein coefficient जो के represent कर रहा है stimulated emission को from level 2 to level 1 तो यह है third equation अब हम इसके बाद further derivation करेंगे हम next section के अंदर तो शुरें last section में हम तीन equations निकाल चुके है पहले निकाले थी हमने rate of stimulated absorption first process के अंदर जो की थी B12 N1 E new जिसको में first equation दिया था एक थी rate of spontaneous emission जिसको value निकल गया थी A21 N2 जिसको में second equation दी थी एक थी 3rd वाली rate of stimulated emission जिसको जिसकी value निकल गया थी B21 N2 E new जिसको में third equation दिया था देखी students atom को on ground state से excited state में सरफ एक ही तरीके से भेश सकते हैं और वो था stimulated absorption और जब वो atom जो excited state में चला जाता है तो उसके बापिस आने के दो तरीकी होते है there are two ways for the transition of atom from level two to level one और पहला जो वे था वो था spontaneous emission के वो अपने आप नीचे आ जाए और दूसरा वे था atom के transition का from level two to level one वो था stimulated emission जिसमें हम बाहर से अनरजी डालके excited state में बैटे हुए atom को उपर से नीचे बेजते थे तो सुने थर्मोडानेमिकल equilibrium में क्या होगा जो उपर जाने का rate होगा वो नीचे आने के जो rate है मारे पास चाहे वो spontaneous emission का rate हो चाहे वो stimulated emission का rate हो उन दोनों के सम के बराबर होगा तो यह से हम continue करेंगे और देखते हैं क्या लिखके आएंगे हम आगे इन थर्मोडानेमिकल equilibrium जो the rate of stimulated absorption उपर जाने के जो rate है will be equal to rate of spontaneous emission plus rate of stimulated emission जो दोनों emissions से एक तर spontaneous emission एक तर stimulated emission उन दोनों के rate के सम के बराबर होगा जो हमारा absorption का rate था तो हम क्या करेंगे तो हम क्या करेंगे रस्टी रस्पी रस्टी की हमने यहां से basically find करने है एक न्यू की वैल्यू दो जो हमारी यह वाली यह वाली यह जो तर्म है हमारी जाते हैं तो पहले हम लिखेंगे बी वान टू एंडवन इन्यू माइनस बी टू वन एन्टू इन्यू यहां से ईन्यू common ले लेंगे और जो ब्रैकेट में बचे गांव लिख दिया हमने उसके ब्रैकेट को वह निरॉम्मियनेटर में भेज देंगे अगर हम स्टूरेंट्स क्या करेंगे यहां से B21N2 common लेंगे denominator में से यह पूरी की पूरी term हम भाहर common लेंगे तो students इसके पास तो यह term थी नहीं तो यह जो B21N2 था इस first term के अपॉन में आ जाएगा पहले हम B12N1 लिखेंगे divided by B21N2 जो हमने common लिए है minus यहां पर बच्चे का 1 क्योंकि यह common में जा चुका है यहां N2 से N2 कट जाएगा और Enew की value निकल गयागी A21 B21 ब्रैकेट स्कार डिनॉमिनेटर में B12N1 divided by B21N2 minus 1 तो students यह Enew की value आ चुकी है जिसको हमने दे दिया equation number 5 और इसको हमने A21 B21 अलग से लिख दिया और यहां पर जो कट के 1 बचा था वह हमने यहां लिख दिया और इसको हमने B12 B21 अलग से लिख दिया और N1 upon N2 हमने अलग से लिख दिया आपर minus 1 साथ में लिख दिया और अब सुदेंस आपको पता है कि जो Maxwell Boltzman distribution law है वो हमें दो-दो state जो हमारे पास थी ए ground state थी एक excited state थी उन में atoms थे ground state में अटम से N1 और excited state में अटम से N2 उन atoms का ratio क्या होगा यह हमें कौन बताता है Maxwell Boltzman distribution law बताता है और जो atoms का ratio होगा उन दोनों states में चाहे वो ground state और excited state हो उन atoms तो जो ratio होगा वो उन energy states की energy पर depend करता है और उसका formula को याद रखना है वो होता है नमबर आप अटम का ratio होगा एन वन डिवादेबाइन टू एकवर तो वह एकवर तो पावर एटू मैनस एवन डिवादेबाइक के बीटी एपसलूट टेम्रेचर के बी है बोल्समान कॉंस्टेंट एटू है excited state के energy एवन है ground state के energy एन वन है है number of atoms in ground state and number of atoms in the excited state जैसे के आप जानते हैं जो a2-e1 होगा वो यहां पर हन्यू के बराबर होगा क्योंकि इतनी ही energy का हम photon incident करवाते हैं यह को निकालने के लिए तो a2-e1 की जिए हम एचनियू पूट कर देंगे तो यहां कि हमारी equation number six उसके बाद हम क्या करेंगे students n1 upon n2 की value जो हमारा पर यहां निकल का यह 6 में उसका हम डालेंगे fifth equation में और further derivation करेंगे next section के अंदर तो students आज चुके हैं last section के तरफ जिसमें माइचन कोफिशंट के बीच में relationship निकालने वाले हैं तो students e-new की value निकाल चुके थे जिसको हमने fifth equation दीती और n1 upon n2 का जो ratio था Maxwell-Boltzman distribution loss के से हमने निकाला था जिसको हमने दिया था equation number six अब हम क्या करेंगे n1 upon n2 के value यहां पर put करें मैं इस using करेंगे sixth equation को fifth equation में तो देखें सोलने क्या होगा e-new को e-new ऐसी रहेगा a21 b21 हमारा सी रहेगा 1 हमारा सी रहेगा b12 b21 हमारा सी रहेगा यहां पर n1 upon n2 की value पूट करने वाल करनी है आपने और n1 upon n2 की value निकाल के आई थी e की power h new upon kbt तो हम n1 upon n2 की जगा e की power h new divided by kbt कर देंगे minus 1 हमारा ऐसे ही रहेगा तो इसको देखें हमने equation number seven हमारी energy density की value निकल के आई है अब plans radiation log के according energy density की value होती है वो क्या होती है इसका formula आपको याद अखना है इसकी derivation अभी आपके syllabus में नहीं है तो plans radiation log energy density का formula होता है आपने कैसे याद रखना है इसको सिर्फ यहाँ पर a21 upon b21 है यहाँ पर यह चीज़ आपको याद रखनी है निकी यहाँ पर eight pi h new cube upon cqy आएगा बी one to b21 जो रेशो यहाँ पर उसकी जगार यहाँ पर one है यहाँ पर coefficient one है यह वरी टम आपर हैसी देगी one उपर को सकते हैं यहाँ पर हम इक साथ के साथ डॉट में लग आ सकते हैं बागी सारा हमारा हमने टीज़ देगा इक क्या करेंगी इक्वेशन नमबर 7 और एक्वेशन नमबर 8 को compare करेंगे E new है यहाँ पर यहाँ पर E new है means left hand side equal है right hand side compare करने वाले हैं देखे students यह पूरी की पूरी टाम के बाहर क्या लिखा हुआ है A21 by B21 वो हम नहीं आ लिए A21 by B21 और इस पूरी की पूरी टाम के बाहर क्या लिखा हुआ है A21 by B21 का ratio होगा वो इसके बराबर होगा A8 pi H new Q by CQ तो comparing करके हमारे पास first time भी comparing करके हमारे यह relation निकल गया A21 और B21 के बीच में A21 है rate of spontaneous emission from excited state to ground state और यह है rate of stimulated emission from excited state to ground state Vectoration का यह निकल गया आएगा और आप देखे students यहाँ पर E का जो coefficient है यहाँ पर B12 by B21 है और यहाँ पर जो E वली term का जो coefficient है वो 1 है तो यहाँ पर compare करने का बाद B12 upon B21 की value 1 की बराबर आजाएगी और B12 equal to B21 आजाएगा B12 था मारे पास rate of stimulated absorption from lower level to excited level और B21 rate of stimulated emission from upper level to the ground level तो यह दोनों equal आजाएगा तो students यह और यह आपका main result है यह दोनों के दोनों यहाँ तक आपने एग्जामे करके आना है तो students यह था आपका 4 or 5 marks के बहुत important topic Einstein coefficients का क्या होते हैं उनके बीच में क्या relationship होता है तो students I hope आपको आज के lecture समझाया हुआ मिलते हैं किसी और वीडियो में till then thank you so much आपको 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 आज के lecture समझाया हुआ मिलते हैं किसी और वीडियो में till then thank you so much